देखिए, आप सबका स्वागत है आज की इस प्रेस वार्ता में। और हमने आज की प्रेस वार्ता इस विषय में बुलाई है कि जैसा मैंने अपनी पिछली प्रेस वार्ता में भी कहा था कि अब शायद ये समय आ गया हुआ है एलजी एडमिनिस्ट्रेशन को और जे एंड के गवर्नमेंट को बार बार इस चीज़ का याद दिलाने में कि शायद वो प्रधानमंत्री जी की बात को भूल जाते हैं। मैं दोबारा इस बात का आपको याद दिला दूं कि प्रधानमंत्री जी ने 15 अगस्त को लाल किले की प्राचीर से ये कहा था कि हमें गुलामी की मानसिकता दूर करनी है और गुलामी की निशानियां जो हैं सारे भारत से मिटानी है। तो मेरा ये क्वेश्चन है IkkJutt Jammu की पार्टी की तरफ से कि जे एंड के की जो यूटी की सरकार है वो इस विषय में कब कार्य करना शुरू होगी? Jammu में जो गुलामी की निशानियां हैं, जिनका वर्णन पहले भी हम कर चुके हैं, वो कब मिटना शुरू होगी? और ये इसलिए भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट आज हो जा रहा है कि 7 तारीख, आने वाली 7 नवंबर से झिड़ी में बाबा जित्तो जी का मेला शुरू होने वाला है। और आप सबको पता है कि इस मेले में पूरे उत्तर भारत से लोग आते हैं, Jammu के लोग तो जाते ही हैं, लेकिन एक ऐसा हमारी छाती पे एक सांप छोड़ा हुआ है इस इन जो प्रीवियस सरकारों ने पिछले 70-75 साल से, कि जो एग्रीकल्चर के, कृषि क्षेत्र के जो सबसे बड़े नायक हैं Jammu में, Jammu प्रांत में और पूरे उत्तर भारत में, और यहाँ की जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है वो किसके नाम पे है? उस शख्स के नाम पे है जिसने anti Dogra quit Kashmir movement चलाई थी, शेख अब्दुल्ला के नाम पे, और उसे कहा जाता है शेर kashmir. तो हम ये एलजी सरकार को ये चेताना चाहते हैं कि हमने पहले भी आपको इस चीज़ से आगाह किया, अब हम आपको फिर एक एक रिक्वेस्ट मोड पे एक चीज़ बोल रहे हैं कि इससे बढ़िया अवसर आपको नहीं मिलेगा। आने वाले झिड़ी मेले में एडमिनिस्ट्रेशन बैठे, इस बात पर चर्चा करे और ये जो स्कॉस्ट है, स्कॉस्ट का नाम बदलकर बाबा जित्तो यूनिवर्सिटी करे। देखिए, हमने बार बार इस चीज़ को दोहराया है कि 370 जो हटा, वो केवल एक आप कॉन्स्टिट्यूशन से एक चीज़ को स्ट्राइक आउट कर दें तो उससे केवल जो एक डिज़ायर्ड रिजल्ट्स हैं, जो हमारे नतीजे आने चाहिए, वो नतीजे कभी नहीं आएंगे। जो छोटे छोटे कदम आपको उठाने पड़ेंगे इस लंबी यात्रा में, जहां Jammu को बिल्कुल आपने इस गुलामी के शासन से बिल्कुल आपने निजात दिलानी है, तो उसके लिए जो हमारे सिंबल्स हैं उनकी रिस्पेक्ट करना, उनका उनको यथा स्थान देना, उनका उनका सम्मान करना बहुत ही आवश्यक है। और ये तो केवल एक एक उसमें कड़ी है बाबा जित्तो यूनिवर्सिटी। आज इस बात को हम इसलिए रख रहे हैं कि 7 तारीख से बाबा जित्तो जी का झिड़ी का मेला शुरू हो रहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये एडमिनिस्ट्रेशन फटाफट इमरजेंसी में एक मीटिंग कॉल करे और सारे Jammu प्रांत, और इनफैक्ट मैं ये कहता हूँ कि शायद उत्तर भारत से जो उनके अनुयायी आते हैं उनको इस चीज़ के बारे में पता नहीं है, अगर उनको पता चलेगा तो वो भी इस मुहिम में हमारे साथ जुड़ेंगे और इस चीज़ की मांग करेंगे कि एटलीस्ट जो कृषि विश्वविद्यालय है उसका नाम तो बाबा जित्तो जी के नाम पे रखा जाए। तो मैं एक डोगरी में, एक ठेठ डोगरी तुसें इक गल्ल एडमिनिस्ट्रेशन गी चेताई ओड़ां कि दिक्खो, एडमिनिस्ट्रेशन गी में आखना कि तुस जेह्ड़े चाची जोजां आह्ला कम्म निं करो ऐ, ते चाची जोजां दे ओह्दे सत्त पुत्तर ते उ'नें जिसलै बाबा जित्तो जी दे च अड़ंगे अड़ाए हे जां विधि सिंह मेहता ने अड़ंगे अड़ाए हे, ते ओह्दे बाद अज्ज केह् होएआ कि अज्ज 600-700 साल होई दे न, 500 साल होई दे न कि अज्ज उं'दा नांऽ केड्डा बड्डा ऐ और किन्नी इज्जत कन्नै उं'दा नांऽ लैता जाए। तुस एह् चीज़ निं करो, एह् पाप अपने सिर उप्पर निं लाओ ऐ कि तुस जेल्लै इस, इस एडमिनिस्ट्रेशन कोला कदें बी बाह्र होगे, भामें अपनी ब्यूरोक्रेसी दी नौकरी दा बाह्र जागे ओ जां तुस अपनी गवर्नरशिप तो बाह्र जागे ओ, ते थुआढ़े उप्पर एह् लांछन लग्गा र'वै कि तुसें एह् थुआढ़े कोल इक मौका हा इस चीज़ गी, इक हिस्टोरिकल रॉन्ग गी करैक्ट करने का, करने दा, लेकिन तुसें ओह्, ओह् पॉइंट नेईं लेआ। ते मैं, मेरी थुआढ़े कन्नै सारें गी इ'यै गुजारिश ऐ, एलजी एडमिनिस्ट्रेशन को मेरा यही, आ, मेरा एक उनसे अन-, वो निवेदन है कि आप फटाफट इस मुद्दे पे jammu प्रांत के लोगों की भावनाओं की कदर करते हुए आप इस पे एक डिसीजन लें। और डिसीजन क्या लेना है, इनफैक्ट शेरे kashmir से जुड़ी हुई तो और भी चीज़ें हैं। शेरे kashmir पुलिस अकेडमी है, अब शेरे kashmir पुलिस अकेडमी क्यों होगी, ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह पुलिस अकेडमी क्यों नहीं हो सकती? सो मैं उस मुद्दे पे भी जाऊंगा नहीं। ऐसे बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिनका एक बहुत वाइडर इम्पैक्ट रहेगा jammu प्रांत में अगर उन चीज़ों को की करेक्टनेस करी जाए। सो एलजी एडमिनिस्ट्रेशन से हमारी यही एक, अ, निवेदन है कि फटाफट आप एक इमरजेंसी मीटिंग कॉल करें और इसी झिड़ी मेले के दौरान पूरे गाजे बाजे के साथ jammu की भावनाओं का सम्मान करते हुए आप इस यूनिवर्सिटी, स्कॉस्ट यूनिवर्सिटी का नाम बदल कर बाबा जित्तो यूनिवर्सिटी रखें। धन्यवाद।